हर महीने की तरह से सितंबर का महीना तुला राशि वालों के लिए कैसा जाने वाला। तो सबसे पहली बात तो यह है, जो लंबे समय तक चलने वाले ग्रह हैं जैसे राहु है, शनि है, बृहस्पति है, केतु है, वो यथावत पहले की तरह से चल रहे हैं, उनमें न्यूनाधिक फल आपको प्राप्त हो सकते हैं। बृहस्पति आपके अष्टम स्थान में है, स्वास्थ्य कुछ नरम गरम चल सकता है, इसलिए बृहस्पति का दान, बृहस्पति की पूजा और पीली वस्तुओं का दान आपको इस समय पर करना चाहिए। बृहस्पति का व्रत करना चाहिए। राहु आपका बहुत बढ़िया है, छठे स्थान में राहु है। कोई भी अगर आपका वाद विवाद चल रहा है, कहीं मुकदमा चल रहा है, तो उसमें विजय के चांस आपको मिलने वाले हैं। शनि आपके पंचम स्थान में है, तो पंचम स्थान का शनि अपने घर के अंदर है, इसलिए उसमें आपको संतान की भी प्राप्ति हो सकती है। इसके साथ साथ जो भी आप पढ़ाई कर रहे हैं, जिसमें भी आप मेहनत कर रहे हैं, उस मेहनत के अंदर सफलता आपको मिलने वाली। बाकी अब मैं आपको दैनिक राशिफल देना चाह रहा हूं, तो जो एक, दो और तीन तारीख ये आपके लिए राज्य के क्षेत्र में, नौकरी के क्षेत्र में, राजनीति के क्षेत्र में और धन लाभ के क्षेत्र में अच्छा लाभ देने वाली है। चार, पांच, छह तारीख इसके अंदर आपको सावधान रहना होगा। कहीं भी किसी प्रकार का कोई इन्वेस्टमेंट अगर आपको करना है तो हाथ को रोक लीजिएगा, दो दिन के बाद में लेन देन भी करना है तो दो दिन के बाद में। सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह ये सात दिन आपके लिए बहुत ही सुंदर, सुखद और लाभकारी, इज्जत मान सम्मान को बढ़ाने वाले, परिवार के अंदर हंसी खुशी और जो है उत्सव जैसा माहौल बनाने वाले, तो उसका लाभ आपको उठाना चाहिए। कोई भी रुके हुए कार्य हैं इस समय पर आप उनको पूरा कर लीजिए, वो सफल हो जाए। चौदह पंद्रह तारीख इसमें अकारण अकस्मात कोई चिंता आपको उत्पन्न हो सकती है। शिव की आराधना करें, दूध और चीनी का दान करें तो उससे ये चिंताओं का शमन हो जाए। सोलह सत्रह तारीख पढ़ने वालों के लिए, इंटरव्यू देने वालों के लिए, जिन्होंने इंटरव्यू देना है सोलह सत्रह तारीख नियुक्त कर लीजिएगा, इसमें आपको सफलता मिले। कोई एग्जाम देना है तो इसके अंदर आप सफल होंगे। लेकिन अट्ठारह उन्नीस तारीख ये किसी भी विवाद से बचने के लिए गए, उसमें बचने का प्रयास कीजिएगा। अपने वाद विवाद से बचो, अपना व्यवहार सुंदर और सुखद आप जो है रख। बीस इक्कीस तारीख व्यापारी वर्ग के लिए बहुत बढ़िया है। इसके अंदर कोई नए व्यापार के योग मिल सकते हैं, कोई नया आपको पार्टनर मिल सकता है, जीवन साथी के साथ में भी अच्छा तालमेल इस समय पर बनेगा। बाईस तेईस तारीख आपके स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं है, स्वास्थ्य आपका कमजोर हो सकता है, कोई भी तकलीफ आपको हो सकती है, तो उसके लिए शिव की आराधना करें। बाकी चौबीस तारीख से लेकर के तीस तारीख ये सात दिन आपके पूरे महीने में रुके हुए कार्यों को पूरा करने के लिए है, चाहे वो राजकीय कार्य हैं, चाहे वो व्यापारिक कार्य हैं, चाहे जैसे कार्य हैं, वो सब आपके पूरे होंगे और आपको लाभ होगा। ये जानकारियां हमने आपको दी। बाकी जानकारियों के लिए अगर आपके पास जन्म की तारीख सही सही है और समय सही सही है तो इन नंबरों पर संपर्क करके कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के और जो भी आपको जानकारियां चाहिए, कार्यालय की सेवाएं भी अर्पण करनी है, जो भी जानकारियां चाहिए वो जान करके आप लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।